कि आपको बहुत ज़्यादा नहीं लगाओगा एंड मैं इतना उमीर करता हूं कि जो नीच वाले बच्चे होंगे वो भी काफिवाद तक समझ चुक्या होंगे कि मैं आपको क्या बताना चालता हूं ठीके फेर बचो यहां से आप आपको यहाद है मैंने प्रॉमिस किया था क कि मैं आपको युडियोमेटर पर क्वेशन करांगा एडवांस लेवल का बट मैं मेरे इसास मेरे काफिक समय दे दिया है और मैं हो सकूंगा तो इससे नेक्स्ट क्लास में यह जो हमारे लास्ट दिन होगा डिसकसन का आया जो भी हमारा लास्ट लेक्च्चर हो उसमें मैं इसको करने की कोशिश करूंगा ठीक है तो फिलास आगे बढ़ते हुए हम अपना टॉपिक करते हैं तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कंसेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन क्या है कि कंसेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन दो बात है पहले तो आपको यह में समझना पड़ेगा जो प्रॉड्यूशन कहते हैं तो बेसिकली मिक्स होने पर आपको एक प्रोड़क्ट तयार देता है जिसको क्या बोलते हैं solution कहते हैं तो बेसिकले मीनिय वा कि सबोस्स कुराहओ आपके पास को यह डबँबा है इसमें वाटारम मतलब कोई solvent है निंवट तो यह आपके पास क्या है harmony is a क्या कर दिया कोई solute क्या हमने इसमें क्षोल्क reflected क्या थे तो फर्देन को क्या देगा साल्यूट Thing expected विची व लेंज़िय समझत था समुस्वाल्ण को सो राइढ है सोल्युशं समय को हरे विजीट प्लाellschaft scor Kyden just सल्भाटियुन readiness मिक्षर solution is a homogeneous mixture solution is a homogeneous mixture solution is a homogeneous mixture of two or more component two or more component two or more component two or more substance better, फजाद़ बटर, substance, two or more substance, two or more substance, in which individual, in which, in which, individual, in which individual component will lost, in which individual component will lost their identity. और,oleynn whose partner will lost their identity, and the component of solution are known as, and the component of solution are known as, component of solution are known as, component of solution are known as, solute and solvent. क्या बोलते हम इसको solute or solvent बोलते है अच्छा एक मिट चास्कुर ओके ठीक है नाव और वाज और चीज़ आपको के लिए रोचीज़ में क्या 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 है अगर किसी दो चीज़ को आपने मिक्स किया अगर किसी सब्सक्राइब क्या क्या कि अगर्ण मिक्स क्या और मिक्स कुछ तो ह्लाइक गता है ठीक है अब जिससे सब्सक्राइब में बोलता हूं सा लाइक से दूद और चीनी दूद और चीनी आपने मिक्स किया तो आपको क्या प्रोड़क्त मिलता है मिल शेक क्या देखते हैं कि सोलुशन ही होता है वो भी बढ़ेट सब मिक्स्चर ओफ डिफरेंट कॉंपोनेट राइ ऐसे मिलिव दो कंपोनेट कंटेन करता है एक कंटेन करता है मेरा सॉल विसे होता है मेरा सुलिवन कोन मद लेखते हैं कि हम ऐसे मानते हैं कि जो चॉबकॉने सबसे कम अपारों से लिख घ्रत और जो component मेरा ज्यादा मोंट में है, like which is in bigger या larger quantity, तो उसका क्या मोंता है, solid बोरत है, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, component, which is solute के निचे, present in lesser quantity, known as solute, solvent क्या होँ मेरे लिए, component, which is present in larger quantity is known as solvent, उसका क्या बोलता है, solvent मोलता है, यह एक solute होगे, अब यह क्या होँ मेरे लिए, solvent होगे, ठीक है, बात थोड़े धान सा बनना, क्या यह exactly सही definition है, तो मेरे according तो नहीं, क्यों, अब समझ बात को, और अगर suppose करो मैंने 500 ml दूद लिया, और 500 ml वाटर लिया, क्या इन दोनों कर मिक्स करने पर solution बने था, बुद्धिकल बने था solution, लेकिन क्या अब यह decide कर सकते है, इसमें से solute कौन सा इसमें से solute कौन सा नहीं, तो basically जो exact definition होती है, वो definition यह होती है, अगर कोई substance अपनी identity loose करता है, mix होने पर, जहां रखना, solute करते हैं, तो I hope so, यहां तक आपको यह ना तक चीज़े समझ माई हैं, क्या आपको में क्या समझाना चालों, तो बढ़ यह बुकुष definition है, तो आपको थोड़ा बद पता होना चाहिए, ठीक है? Now, जैसे for example के बात करूँ, example मेरा salted water, क्या मेरा? salted water, salted water में दो बाते हो जाएगे, salt आपके लिए किसके जैसा एक करेगा? salt आपके लिए एक करेगा? solute के जैसा, water किसके जैसे एक करेगा? water एक करेगा मेरा solvent के जैसा, salt किसके जैसा, solute के जैसा, water किसके जैसा एक करेगा? solvent के जैसा, तो यहां तक आपको थोड़ी बहुत बेसिक डेफिनेशन समझ में कि आगके सॉल्यूट क्या होता थीक है यहां तक चीजे समझ में आगे हैं जैसे सब्सक्राइब एक और एक्जामपल के तौर के बात करो एक्जामपल में बात करो एक्वस सोलूशन ओफ यूरिया कि यूरिया का सिंपल सा मतलब है कि स्लूशन इसका मतलब साइब करा सालमेट के लां खेवट करें कि से अर्य और विया आपके लिए क्या हो जाएगा सब्सक्राइब यहां तक पर विच आपको बात समझना आएगे जो आपको मैं क्या संधाने की कोशिश कर रहा हूं ठीक है तो यहां तक मैं इतना समझ के चल रहा हूं कि यह चीज़ आपको पड़ेगो समझ मारों कि लिटिल बिट आइडिया लग रहा हूं आपको समझ करते ह हैं हम पाइड सौन चीज़ इसकी बात कर रहे हैं ऐसा सौनलेशन के अगर मैं बात करूं तो यहां पर हम सौनली संटो दो तरीक इसम डिवाइड करते हैं तो पहला तरीका है on the basis of component on the basis of component किके एडिक रहा है नहीं चीज़ रहा तक बारी सुदिशन किया आता है binary solution binary का मत्तब ही क्या होगा जिसमें दो component कि कितने component होगे दो component वाले solution का में समक्या होगा बाइनरी और ज्यल्री आपके पढ़ना रखता है हमें तब दो component का मत्तब ही हुआ कि हमेसा करें सॉल्वन्य ही लिए भी साधते हैं पानी ही ही तो लुए बाकि आंपक नमाग डालो गुशने मा बड़ा किसह टान सी के रहे हैं उसे तरीके से कोई बीस सॉल्वनीशन हो या मतलब कितने मतलब कास्ट कोंपोनेंट वाली, कितने में तीन कोंपोनेंट कादा जिसमें अभी मैंने आपको पता है, अमेशा एक रहना गए और सॉल्यूट कितने हो जाएंगी, आपके पास दो सॉल्यूट हो जाएंगी वैसे वाटनी सॉलुशन में चारव क्या इस तहीं किसम वॉन दा बिस सम्ट्राइब करते हैं ठीक है सैकेंड पार्ट जो है अब किसके बेसिश वह पर एक इसको बेसिश करेगा ऑंदा है बेजिस और कर नांफ आप कितना है इसके बेजिस सॉलूशंक को कि यह पहले पार्ट आते हैं रहे हैं और जापने देखा होगा कि जब आप क्या करता हैं झाल सरप जब सब्जी बनाते हैं और उसमें कर औरल तो उसमें करते हमais पानी अड़ पानी सब्जी में 500 अमें बहुत ज्यादा हो दिया सवय मान के चलते हैं सबसकर ममी ने 10 ग्रांट तो थोड़ा खारा गड़ने लगया और सवय में डाल दूंगे थोड़ा सा खारा पन क्या जाए लेकिन की की सॉल्य सामोंत अभी थादे के साथा जहां की इसी निमयरिकल बर्टेशन आथा है सब्सक्राइब कि सॉल्यूट का तो वह यह वह बहुत क्म है वेरी वह सेखेक हैं सेक्ट पार्ट जो आता है वह मैं रागी कन्संट्रेटेड इस सॉल्यूशन पानी बहुत जादा है और जो पानी बहुत जादा है और जो पानी में बहुत कम है कंसेंट्रेशन का मतलब यह होता है कि बेसिकली आप यह बोल सकते हैं एक अमांट को को पताता है solution के अंदर कि आपका अमांट कितना प्रजेंट याद रखना कभी वर कंसेंट्रेशन जो लगाएंगे या डायूट लगाएंगे तो बेसिकली फिलादा कंसेंट्रेशन को निकालने के लिए कि देखते हों ठीक है अपने देखते हों कि किसी का वेट पाउंड में दिया हुए किसी का वेट केजी में दिया हुए थिक है तो मास तो मासी होता है ना वहां मास मत्सक्直आ क्या वेट निकाला रहे का डिफेरेंग दिफेर्न तरीका वोद 16 केजी निकाला कोई पांड में निकाला कोई जरूप निसकादेशना इसका ने इन इसकादेशना इसकाद प्रिप्ट टू इस अलवाज टू इसकाद इसकाद इसकादू and it is defined as ratio of mass, oblique volume, oblique moles of solute to the mass, oblique volume, oblique volume of solution. ठीक है, तो generally concentration का meaning क्या होता? concentration कुछ नहीं होता, concentration का meaning यह होता, basically ratio को denote करता है, तो basically concentration का मतलब क्या? basically it is a ratio, ratio solute upon solute solution का, किसका? solute upon solution और एक concentration बॉल्ड में सिर्फ solvent यूज़ करते है, क्या है उसका उसका है? solvent तो यह क्या को? mass, volume, moles of solute upon mass, oblique, volume of solution या solvent तो basically कोई भी concentration term क्या होता है? कोई भी concentration term मेरा क्या होता? क्या है एक ratio को denote करता है solute upon solution का ratio आप जिसे marks of 10 कैसा निकालते हो? आप जिसे suppose करो 100 marks सार को mass का paper है तो आप जब paper से suppose कर आपको 80 marks है तो आप उसका percentage कैसा बूलेगी? आपको mass का percentage कितना तो आप क्या बूलेगी? 80 upon 100 100 आपको क्या था? mass का total marks आपने mass of 10 कितने किये? 80 तो उसी तरीके से क्या तो भाई किसी solute कितना present है? उस solution में हो कैसे बता चलेगा? तो अगर mass दिया हो है यहां पर क्या होता? अगर मैं बात करो next चीज की तो इसमें क्या होता? यहां पर concentration unit की बात आएगी आखी concentration unit क्या होता है? concentration unit इसको मैं दो पार्ट में divide करता हूं पहला बहुए मेरा group A क्या होता? Group A और क्या होता? Group B अगर किसी बच्चे को फिर भी यह चीजे नहीं समझ मा रही है अगर हर बच्चे से रिक्वेस्ट मेरी है आप तो घर में भी देख रहे हो इस lecture को एक बार आप toothpaste अपना कोई भी आप जो toothpaste यूज करते हो उसमें देखना उसमें जो toothpaste जिस जिस से बना हुआ है उसको वो percentage देता कि ये इतना % से है ये इतने % से है ये इतने % से है तो आपको different-different वो percentage की बतल इन्ट दिख दिया हो रहेगा तो आपको बैटर समझ में आजाए कि आकर में क्या समझा चानल की आखर हो actually में उसमें हर solute का percentage कितना है या किस तरीके समने लिया है, तो हर concentration unit को दो तरीके से मेरे divide कर, पहला होगा मेरा volume dependent, क्या होगा मेरा volume dependent, और दूसरा क्या होगा मेरा mass dependent, क्या होगा मेरा mass dependent, अब volume dependent अलग है क्यों लेख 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 क्य कि इंडिपेंडेंडेंडेंट होगा क्यों आप इसी चीज को घरन कर दें तो इसका बहुत परसंटेज को हीट करते हो इस चीज को मैं अब बहुत अच्छे से संजाने वाला हूं ताकि आपको फॉर्द एक क्लियर हो जाए परसंटेज बाइ वाल्युम सेकिंड है मेरा परसंटेज वेट बाइ वाल्यूम ठीक है थर्ड वन इस मोलारिटी एंफ फॉर्द वन इस नॉर्मलीटी चाहोगा नॉर्मलीटी च इसमें पहला हो जाएगा परसंटेज बाइग आप अ पर्संटेज बाइस जिसकों पर्संटेज डबलू बाइक डबलू से डिनोट करते है G क्या हो जाएका मेरा मोल लेटी यह नहीं है चौता है पार्ट्स पर में क्या है पार्ट्स पर मिलियन ठीक है अब आपको आपसे मेरे हमब रिक्वेस्टेट अगर आप फूरा देखो तो इसमें यह तर्मिनलोजी आपको जब देखेंगे पॉर्सेंट अब दूब बाई बीपी एम तो यह बिसिकली क्या बताता कि वो यह बताता कि आखिर यह कितना अब आपको आखिकली देशों भी दिनोट करता है इसालिट अपॉर्स पॉर्स पॉर्स ओपॉर्स ने खरता है तो अब एक तीधार बीटेल पर आता है कि अगर अगर में बात करूं अब हमें एक पहले डिस्कसन करें गुरूप हेका किसका डिस्कसन करेंगे गुरूप हेका गुरूप हेमें मेरा क्या है पर्संटेज बाइड गॉलुम को डिनोट करता है पर्संटेज बाइड वी कहीं वड़ लिखा है या मैंने बोला कि सपोस्ट करों आपके पास कोई सब्स्टांस लेट से आपके पास कोई सब्सक्रांस क्या सब्सक्रांस बोलो सब्सक्राइब 40% वाल्यूम वाल्यूम एने वह इसका मतलब यह हुआ 40 ml एने वह प्रजेंट है 100 ml solution में क्योंकि आप थोड़ा सा लॉजिक लगा परसंटेज हमें साम तिसमें निकालते हैं 100 में तो आपके लिए ओवर्ल टोटल तो चीज क्या होगा 100 अब जो भी चीज दिया होगा उसका वह परसंटेज हो जाएगा सब्सक्राइब करो मैंने बोलें कि 20% एनोल भी बाइब यह 20% मतलब क्या 20 ml एनोल प्रजेंट है 100 ml solution में ठीक है तो इसका definition क्या होगा कि बेसिक definition तो volume of solute in ml present in 100 ml of solution present in 100 ml of solution known as परसंट वी बाइब तो इसका जो फॉर्मूला होगा परसंट वी बाइब इस इपर टू क्या होगा वाल्यूम ऑव सॉल्यूट अपन वाल्यूम ऑव सॉल्यूशन इंटू 100 ओके जानते पार सामझ में वाल्यूम सॉल्यूशन अपक्र लिख सकते हो 10 minute वाल्यूम ऑगल्यूम ऑगल्युकर आनला हो 10ковि अबू Het ग्हीं मुद्भाएब दोनाक्र ऑंपन स्वाइब डूर्यूम मैं तो इस परसंटेज़् बाइब दो pag अब वॉल्यूम भाई, वॉल्यूम ते एक छोड़ा सा कुश्चन करते हैं, आपको वार बैटर साम निजमा एक है, कुश्चन है, 30 ml of ethanol is mixed with 45 ml of water, calculate percentage V by V of ethanol, ठीक है? आप समझो, कुश्चन देखके दोतिर बात है, आप हमेसा अनलाइज क्या करो, क्योंकि देखो, concentration term unit हमेसा किस से related होता है, हमेसा related होता है, वो solute से, किस से related करता है, हमेसा solute से, तो कुछ मत करो, percentage V by V पूछा, उसने, volume of solute कितना है, अब यह पहले आपको डिसाइड करें को solute solvent कोन सा है, इतनल, 30 ml, यह 45 ml, यह 45 ml, यह solute होगा, 45 ml solvent होगा, 30 ml मेरा solute होगा, तो ऊपर 30, नीचे, volume of solution, तो इसका मतर 30 plus 45, क्योंकि आपको total volume रहे नहीं है, जब आप दो चीज को mix करो, ऐस समझन बेटा, आप दो चीज को mix करो, तो उपर से बात, volume हमेसा add होगा, होगा कि न बनाते हो गर पे, सबसकोर आपके बहुत सारे महमाना है, बहुत सारे मतर पूरी उतल लग जाएगे आपको, पूरी वाग्जा बनाने में, आप सबसकोर एक लिटर पानी लेते हो, और एक लिटर आपके वाग्जा लेते हो, तो दोनों को mix करो तो volume बढ़ेगा, ना, volume तो constant नहीं रहेगा, तो ऐसे समझो, दो चीज को आपको mix करने पर, volume में सा क्या उतल बढ़ता, और अविस साबाता, volume तो solution क्या, volume of solvent plus volume of solvent into 100, तो that's nothing but 30 by 75 into 100, तो ये 4, ये 3, तो that's nothing but 40% V by V 40% volume धिया हो, ठीक है, यहां तो आपको बात समझ महें हैं बीटा, ठीक है, ना एक और question क है, how many ml of solute should be added, how many ml of solute, how many ml of solute, how many ml of solute should be added in 300 ml of water, in 300 ml of water, to obtain a solution, to obtain a solution, to obtain a, to obtain a solution containing, containing 80% volume of solute, 80% volume of solvent, 80% volume of solvent, 80% volume of solute, 80% volume of solute, अब यहां पे देखो, जनरेले इंटरेंस में तो येसे question को भई आप मोड में आते हैं, मतलब ऐसा तो बूल आपको ये question क्या रहा है, आपको उसने दिया हुआ है, पहले तो आपको उसने दिया हुआ है, पहले तो आपको पहले तो उसे पने वीडियो ठाइटी हुआ है, तो अब आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है, solute का volume निकालना है, क्या निकालना ? solute का volume, percentage by volume उसने किस का दिया है, solute का, तो solvent का 80% है, तो 20% volume by volume किसका होगा, very good, solute का होगा ना, भया, सो में असी परसंट है तो बीस परसंट क्या होगा तो ट्वंटी इधर हो गया उपर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट मुझे पाता निया और मिक्स कर रहा है तो 300 प्लस V is equal to 5V, that's nothing but V equal to 75 ml यहां तक आपको समय में आपको समय में आपके रहे बच्चो क्या बोलना चाहरा हो मैं ठीक है तो अब हमाँ नेक्स नेक्स कंसेंटरेशन को कि तरह समझ पढ़ते हैं तो इसको बिनाट करते है percent W by V, percent W by V नाम से समय में उपर को भाया क्या लेना nीचे solution तो जल्दी सोचो क्या होगा उपर weight of solute, nीचे volume of solution हर चीज़ आपको 100 में लेना है इसका मतलब W gram present होना चाहिए 100 ml solution में करसे बोलो W gram of solute should be present in the 100 ml of solution इसका हम percent weight by volume of the system अबनेशनली देता हम weight of solute in gram should be present in 100 ml of solution सिर्फ एक concentration unit में आपका solvent राता पाया कि हल concentration unit में नीचे हम solution ही लेंगे यहां तक आपको पास समझ में है तो percentage W by B का formula हो जाएगा weight of solute upon volume of solution into 100 तो इस परसंटेज वी W by यहां तक चाहिए आपको पास समझ में आगए कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूं एक question काते है for better understanding question क्या है an aqua solution contain and aqueous solution contain 30% 30% W by B of urea of urea पहला है पहला है what does it mean इसका meaning आपको बताना है ठीक है second है ठीक है second है second है second है what weight of urea will be what weight of urea will be what weight of urea will be presenting presenting 5 ml of solution पहला करतो मीनिंग मैं आपको ऐसे औरली बता रहा हूं मैं ठीक है 30% W by B जल्दी बुलो क्या होगा 30% W by B of urea का मतलब यह हुआ लेकिन aqueous solution बुला क्या बुला क्या बुला है aqueous मतलब solvent क्या होगा आपको बस water बुला समझो 30% W by B का मतलब यह हुआ 30 gram urea present 100 ml solution में फिर से बुलो क्या होगा 30 gram urea present 100 ml solution में तो simple meaning है urea मेरे लिए होगा solute solution तो obvious बात एका solution मेरा तो 30 gram urea present 100 ml solution ठीक है what weight of urea will be present in 5 ml of solution ठीक है तो दिक्कत नहीं है आप इसको orally भी कर सकते हो formula के according भी कर सकते हो orally समझो 100 ml में 30 gram weight है 100 ml में 30 gram है तो 1 ml में कितना होगा 30 by 100 5 ml में कितना होगा 30 by 100 into 5 इतना ही कर नहीं कर नहीं लिगे तरिवे आपको दित्का तरिए कोई कर नहीं मुझे परसेंटें weight by B डबदू दिया होगा इतना होगा 30 दिया हो उसने वाट weight तो उच्छा है मुझे और उसने volume of solution कितना दिया होगा 5 दिया हो into 100 this or this cancel तो यह कितना हो जाएगा 15 by 15 by 10 that's nothing but 1.5 आप SMB कर सकते बात यह इतने method भी कर सकते SMB कर सकते इससे मुझे कोई भी आपती नहीं आप जिस तरीके से भी जाना चाहते तो जा सकती हो ठीक है अगर हमां बात करते है आप थोड़ा गौर कर रहे होगा मैं आपको questions बहुत जादा कराता हूँ क्योंकि physical chemistry में theory नहीं है physical chemistry is a part of application आपका application आना चाहिए जो application क्या होते numerical होते है हमारे ठीक है basically याद रखना physical chemistry combination of physics and math जिस रख्चे का physics math अच्छा आपको अच्छा आच्छाए छी रिए डिए ठीक है ना नेक्स पुचिण हमारे है 5 moles of glucose are 5 moles of glucose are 5 moles of glucose are dissolved in dissolved in 5 moles of glucose are dissolved in 1.1 kg of water 1.1 kg of water, 1.1 kg of water, if density of solution is 1.25 gram per ml, 1.25 gram per ml, then determine, then determine percentage w by v, percentage w by v of glucose, यहां तर आपको समझ में आगया होगा, ठीक है, अब दो कि यहां पर मैंने कोई चीज डारेक्ट डारेक्ट वे में नहीं दिया, आपको मैं इन डारेक्ट वे में सारी चीजा आपको दिया और आपको पकड़ना ही बात है, ठीक है, आपको देखो, फॉर्म्ला होता है, क्या फॉर्म्ला यह होता है, परसंटे, w by v का मतलब होता है, weight of solute upon volume of solution into 100, नहीं समझना, अब आपके पास solute क्या है, यह solute आपके पास glucose है, ठीक है, मैंने आपको 1.1 kg solvent दिया, मतलब this is the weight of solute, मैंने volume तो दिया नहीं है, लेकिन मैंने आपको एक चीज़ दियर density solution का दे दिया, solution की density दिया, तो आपको क्या पता करना पहले weight of solute, weight of solute तो में बढ़ा कर सकता है, यह 5 moles से glucose है, तो weight of glucose कितना हो जाएगा, weight of glucose आपके पास हो जाएगा, 5 into 180, moles into molnumas, वह साहब क्या देता है, weight देता है, मतलब 900 gram, यह आपके पास weight हो जाए, weight of solvent, मतलब water जो आपके पास है, वो कितना दिया हो, वो 1.1 kg, मतलब 1100 gram दिया है, तो weight of solution, कितना हो जाएगा, 2000, खेक है, then what is the volume of solution, volume of solution क्या हो जाएगा, गल्दी बोलो, very good, क्या density upon mask, यह गरेंगे न, weight of solution, तो mass upon density, mass upon density, तो mass मेरे पास कितना है, 2000, upon 1.25, तो यह उपर 2 चला जाएगा, यह, 5 जाएग, यह, 4 जाएगा, यह, 400, यह हो जाएगा, 1600, कितना हो जाएगा, 1600, therefore, the percentage, W by B क्या हो जाएगा, percentage, W by B हो जाएगा, मेरे पास weight of solution कितना है, 900 upon 1600 into 100, तो यह, मेरे साथ से यह, जाएगा, 56.25%, ठीक है, तो कभी-कभी क्या होता है, चीजे आपको निकालने पड़ती है, इन डिरेक्ट वे में देखोगे, तभी भी इक बात यह याद रखना, formula यही है, आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर इसमें से missing data रहेगा, वह आपको निकालना, आप choices रहे हो, आप उसको कैसा निकालता हो, या किसी चीजी का आपको कैसा समझते हो, आपको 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 जान रतना, capital M से denote करते है बता, किसे denote करता है capital M, बहुत जाला important part है, इसको हो किसे denote कर लें है, capital M से, ठीक है, तो क्या होता भे है, यह molarity, देख जाओ, इस defined as, अगें ये भी solute upon solution पर चीज़े यहां पर चीज़ रहेंगे यहां पर it is defined as moles of solute present present in one liter of solution present in one liter of solution यह पर लिटर आप बेसिकली करो ज्यादा चाप प्रजेंट पर प्रजेंट इन पर लिटर आप solution इसी को क्या बोलते बेटा molarity कहते हैं क्या कहते हैं इसको molarity अगर अगर आपको यह सब चीज़े समझ में होगे अगर अगर आपको यह सब चीज़े समझ में आए हो तो आप प्लीज के पीशे जाके लिए फेशे लिए पीपे इंड दिया होगा Wb वी इवें आपको कॉछ सिरफ में रहता है कवसिरप में दिखा लिखा है 20% अलकोहल बीबाइवी 20% आलकोहल का मतलब क्या हो 20% का मतलब है बीस एमल अलकोहल है 100 ml solution में तो यह बाइवी का मतलब ही होता है अब यह आपका गौर से देखना या कोई भी आपके पास कॉप यह कोई भी पीने बादी दबाई होगी ना डिया आपको पता हुनी चाहिए अब इसब कायगी होना चाहिए कैक है, नेक्स समारा है, टिक है, अबसका रोल्ट रोलो, टिक हो मोल्स ऑफच्राइब टिमारे मोल्स ओट डिवाइइड बार्यूमु, वॉल्यूम किसमे लीटर में और सॉल्यूशन इन्टू हंड़र इन्टू हंड़र अगर इसको मैं ऐसा भी चैंज कर सकता हूं मतब मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूं मोल्यूट मतब और व मतब वॉल्यूम इन लीटर यह शोट कॉम में ऐसे भी लीख सकता हूं गया मोल्यू सको क्या रीट अपन मोलर मास्त लीख सकता हूं बिल्कुल लेक्ष तब और फॉरम में क्या छाता है वेट अपन मोलर Mississippi इन्टू 1 वाइव यह घ़ा होगा जब लीटर नोगा एक और यह हो जाता है W by M as it is रहे लेकिन अगर वाल्यूम एमल में है वाल्यूम किसमें है एमल में है तो आप उपर क्या कर दो थाउजन से मंटिप्लाइ कर दो तो यह आप मोलरिटी का मेरा third formula हो जाता है ठीक है W into 1000 by M into V लेकिन यह भी किसमे मेरा अब देखो ज्यांसे क्या संधाने की कोशिश कर रहा हो है यहांपे ठीक है जैसे सबुस्ट करें मैंने बोला कि आपके पास 5 molar solution क्या है 5 molar solution है तो 5 molar solution का मतलब यह होगा कि 5 mol present 1 liter solution फिर से रिपीट कुर मेरे साथ फाइफ मोल्स प्रजेंट है वन लिटर सॉलुशन में तो फाइफ मोलर सॉलुशन का मतलब यह बता है यहां तक चला है, होप से यहांते चीज़ा बास समझ में आ रही होगे चला मैं लिख रहता हूँ मैं पूच रहा हूँ इसका मेनी जी होगा कि फाइफ मोल्स प्रजेंट इन वन लिटर अफ सॉलुशन तो यहां तक चीज़ा आपको समझ मारे है मैं आपको क्या कहना चाहरा हूँ ठीक है कभी-कभी वर्टेक आपको समझ ना है या से संथा मोलन है मेरा क्या है मोलन हो मेरे पास सिर्फ मोलर या डापको दिया हूए मोलर ठीक है तो सम stoleneld m मंस Title mont मूल प्रेजेंट इन वन लेटर सॉलिशन वन मूल प्रेजेंट है वन लेटर सॉलिशन में ठीक है, अगर आपको कहीं नुमेरिकल में सेमी मूलर लिखा हुआ है, सेमी मूलर मत्लब M by 2, M by 2 का मत्लब यह होगा कि वन हाफ मोल प्रेजन है, वन लेटर सॉलुशन में, अगर आपको पैंटी मोलर दिखा हुआ है, पैंटी मोलर का मत्या भी होगा, मतंब 1 by 5 mol present है 1 लेटर solution में अगर आपको सबॉस करो decimolar दिया हुए क्या दिया हुए decimolar decimolar मतंब क्या होगा m by 10 मतंब क्या होगा 1 by 10 present है 1 लेटर 1 by 10 mol present है 1 लेटर solution में तो यह सब वर्डिंग आपको पता में चाहिए कि आखिर में क्या कहना चाहता देखो अब यहां से एक और कहाणी में ट्विस्ट आती है जबरों बाद अच्छी ट्विस्ट है करें पदा ज़ले आप डर गए तो कहाणी खतम हो जाएगी फिर तो देखो जनरली क्या होता ना बच्चा कहले एक चेप्टर को देखके बहुत डर जाता है कि भाईयों मूल लैसारे को पुरी केमिस्ट्री हो गया ऐसा जरू नहीं बैटा हमेशा रहना है अगर आपको कोई एंटर्स करेक्ट करना है तो आपका केमिस्ट्री पार्ट सबसे स्ट मैंने इस माने मायाटी दे दे ते टl में फीजॅ कॉलिफाइखा तो मेरा मैंस्क बहुत अच्छा नहीं था करें क्बाएखन हो सकता है औरो क्शे केमिस्ट्री में सब्से पहरोड दिएक्टर करनें कोशिे कि छहर में कीष्शा हृता तो जादे पूलिस्वें थे तो इसे तो चलो खेर बाते हो तो भी तो अब टॉपिक नाव एक क्वेश्चिन अगर भूए तो भी आपको बताना था जैसे हम मुल्स निकलने कितने तरीके थे पहला था पहला था जो मैंने बेसिक में बचाए था दूसरा पहला क्या था अगर आप नंबर ऑफ मॉलेकुल दियो तो आप अगर वाल्यू बता है एस टिपी कंडिशन पर आप उससे भी मॉल्स निकल सकते अब एक तरीका यह है यहां से देखो यह मॉल्स यह वाल्यूम है नाव नेक्स तरीका हमारे पास क्या हो जाएगा एव इंटू वी यह किसम होना चाहिए लीटर में होना चाहिए ठीक ह है इसको हम क्या बोलेंगे मोल्स बोलें इसको हम क्या बोलेंगे मोल्स ठीक है लेकिन अगर मानों यही मेरा किसमें दिया हुआ है अएमल में अएक है में अब किसमें नत्रीए में नेट ओन हाप कि चीजे तो सेम भी रखती है आई पास समझे तो ये खीज़ आ तक ना अब हमारे पास जो निमेरिकर कोश्चन बनेंगे अब तक मैं आपको क्या होगा आपको आपको चीज़े दी जाएगी या मौलरेटी और वालूम के फॉर्मेट में आपको चीज़े दी जाएगी तो नहीं है चिक है नाँ चलो है कॉर्शन में आपको संधाता हूं पहले दो इस प्रक्रिशन करता है पाइला क्रशन आपका कैल्कुलेट वेट अफ तो प्रसेंट एंट अप्रसेंट इन 200 ml of Dacy molar solution Dacy molar solution इसमेर कि यहां पे फ्टोड़ा चेंज किया है अब ये मोलरेटी कितनी दियों ये डेसी मोलरेटी वन बाइटेन, डेसी मोलरेटी वन बाइटेन, वेट और सॉलिट मुझे निका, बोलो मास कितना होगा, 98 इंटू, 1000 अपान 200, तो दिस नथिंग बट 5, तो डबलो बाइबर कितना हो जाएगा, 98 बाइ, 50, ये मेरा क्या हो ज चल्कुलेट, मोलरेटी, और फॉलोविं, ठीक है, पहला है 18 ग्राम ओफ, 18 ग्राम ओफ, 18 ग्राम ओफ, ग्लुकोस इन, वन लीटर आप, चलो, पहला चोड़ा कुशन दिया है, 18 ग्राम ओफ, ग्लुकोस है वन लीटर, 18 ग्राम ओफ, ग्लुकोस है, पहला है, मोलरेटी का फामुला क्या होता है, एन बाइबी, एन मत्वर कितना हो जाएगा, 18 को डिवाइटी को डिवाइटी से तो, 0.1 मेरे पास मोल्स हो जाएगे, वॉल्यूम बाल लीटर नमा तो, मोलरेटी कितनी हो, 0.1 है मोफ, ठीक है, सा आपने चोटे बेसिक बेसिक कोशन करें, आपने अपने कांसेप्ट स्टॉंग करेंगे, 2 मीली मोल्स, क्या आपके पास, 2 मीली मोल्स in 200 एमल, in 200 एमल, in 200 एमल, in 200 एमल, solution, ठीक है, यह भी मैं आपको ले दिया, कि यह जो, मतलब बॉल्यूम किसका है, solution का है, ठीक है, तो गें, दे को विंडा, याद रखना, अगर उपर मीली मोल्स है, ठीक है, एम याद भी मीली मोल से, नीचे भी मैल, तो नो नीचे भी मोल, तो इसको चेंज केने की कोई जर्द नहीं है, मुझे मीली मोल कितना दियाव, 2 दियाव, नीचे डिवाइट करूँ में किस से, 200 से, तो दरफ नतीम बर 0.01, क्या गएगा? 0.01, फिक है? तिक है? नेक्स टिर्ट, थर्ड, 5 mols in 200 ml solution, इसका molarity आपको सबस्कों निकाला, अब समझे बात को, molarity, उपर तो कितने भी है? 5 mols, नीचे, आप volume लीटर में लेना पढ़ेगे, क्योंकि उपर mols है, मिली mols ने, या तो इसको मिली mols में करवट कर दो, या तो इसको ml में रेने दो, या तो इसको लीटर में करवट कर दो, इसको mols में रेने दो, दो बात है या तरग ना, तो चलो मैं इसी को क्या कर दे रहा हूं? 0.2 क्या कर दे रहा हूं? तो इसको, 0.2 हो गया, आराइ, 0.2, इसको लीटर में हो जाएगा, तो यह क्यों हो जाएगा, तो यह क्यों हो जाएगा, 50, तो इस नतिंग बट 25, ठीक है, या तो आपको बास समझ माई, क्या क्या समझाना चाला हूं है, ठीक है? ओके, नाव, फोर्थ कुश्यन आपका है, यह भी छोड़ा ले रहा हूं है, 100 ml of, 100 ml of 0.2 molar SCL, प्लस, अब मैंने इस में क्या कर दिया, 3.65 gram of SCL, 3.65 gram of SCL, ठीक है, इसका आप तो क्या निकालना है? पहले आपके पास, solution के पास, अलरी कितना था? solution के पास, आपके पास यह था, उसमें आपके 3.65 gram कर दिये, आड कर दिये, तो आपको नेट एक्जर क्या निकालना? पहले आपको निकालो, पहले आपको निकालो, आपको क्या है? यहाँ पहले के लिए, पहले के लिए, टो तो यह वोहाईगा, 0.02, और इसकेस के लिए मेरा मोउस कितना हो जाएगा, 3.65 को दिवाइद कहो वहाई, 36.5 से, यह हो जाएगा, 0.1, तो टोटल मोउस आपके पास कितना होगा, 10 टोटल आपके पास होगा, 0.12, तो अगें मॉन्गे आपके पास क्या होगा, 0.12 बैदे कितना है या 0.1 क्योंकि उपर मोट्स है तो नीचे आपको क्या रखना पड़ेगा लिटर रखना पड़ेगा तो यह हो जाएगा मेरे 1.2 मोलर या कैपिटल M से भी रखना पर सकता है इसमें कोई गोर तरवाली बात नहीं है ठीक है एक और कॉशन जबते हैं ताक्कि फॉर पैटर अंडरस्टेंडिक और अच्छे से में संदर रिमाएं ठीक है वो कॉश्चन क्या है देख लेते हैं ट्रहित थे ताक्षे अंडर्या काय तर सी है गोलूम थे लिटल आ या काल्से ग्रडी मन्या डôm आवर्या खिटलिग रखन आवल्या N-A-S solution is required to neutralize 200 ml of 200 ml of decimolar decimolar H2O4 H2O4 solution ठीक है आपको दो बाते बताने नहीं चाहब है ठीक है ये बात आप प्लीस समझेगा ठीक है मैंने आपको पहले बोले कि पहले वाले प्रोडम में क्या होता था मैं डारेक्ट के वेट देता था आप स्टाइचो मेंटरी से बागी कदर information नहीं काब देते रहे अब वेट नहीं देखे मैं आपको अब आपको प्लास तो उसको आपको कुछ नहीं करता है मोस में करते है ठीक है तो पहले कमें रिक्शन लिखूँगा एंड ने ओवेट प्लस ह्टो एसटो आपको क्या देगा जल्दे बोले वेटा एंडे टो एसटो प्लस अब एंडे वेट के वाल्य निकालना है आपको चीक है यह वाल्य निकालना है किसका एंडे वेट का तो छोड़ दो लेकिन इंफोर्मेशन किसके बार दिया है इसका 0.2 ml है ठीक है और देसी मोलर है तो 0.2 ml मत्तब 0.2 लीटर और देसी मोलर मत्तब 1 by 10 molar तो एंडे वी वाल्यूम तो मैंने लिटर में करवाट किया 0.2 और देसी मोलर मत्तब 1 by 10 तो यह 0.02 मेरे पास किसके मोल्स है तो यह एगा 0.02 moles है तो इसके moles कितने होंगे 2 to 1 में रेश्यू है तो यहाँके सबदेस कर ट्वाइस कर ट्वाइस हो जागा तो इस इंटू 0.02 मत्वाट 0.04 यहां के पास mole आ घे तो यह 0.04 हो गया मोलरेटिस ने कितने लिए सेमी मॉलर मांका 1 by 2 वाल्यूम हमें से किसमें आएगा लीटर में इस किसमें क्योंकि मैंने को चेंज ही नहीं किया तो वाल्यूम परापर आजागा 0.08 लीटर आपको अपसर यहां तक आपको चीज़े समझना है जोगी प्लीटर आपको चीज़े आपको समझ माया होगी क्या कि मैं क्या समझना चाहरा हूँ ठीक है नौ एक और कॉश्यन करते हैं पूर फॉर्दर पैक्टिस आपको अच्छे समझ माया थागी ठीक है Calculate volume in litre of ammonia gas of ammonia gas of ammonia gas of ammonia gas produced at STP produced at STP when 500 ml when 500 ml of 0.2 molar of 0.2 molar of 0.2 molar of 0.2 molar NH-H ammonical sulfate NH-4 twice SO4 NH-4 twice SO4 reacts with reacts with reacts with 250 ml love 0.6 molar NH-OH solution solution ठीक है तो तो कुछ एक discussion को करने से पर एक little concept है ठीक है या रखना carbonate हुआ या बाय carbonate हुआ ठीक है यह basic nature के होते है किस nature के होते है बेसिक क्यों होते हैं यह है यह हमेशा किस के साथ रियक करेंगे एसिद के साथ लेकिन अगर ammonium ion हुआ NH-4 plus होता है तो यह किस nature का होता है बेसिक नेचर का होता है यह हमेशा किस के साथ रियक करेगा किस नेचर का होता है यह हमेशा बेस के साथ रियक करेगा तो यह पॉइंट के इंपार दिमाग में या जटना ठीक है अब यह एक्शन मेरा क्या है NH-4 twice SO4 plus NaOH ठीक है अब समझो यह मेरा किस नेचर का है यह किस नेचर का है यह किस नेचर का है यह हो जाएगा और यह प्लस ट्वाइस अधरी प्लस ट्वाइस तो यह इसका रियक्शन हो गया अब समझे बात को उसने क्या बोला है 500 ml दिया वाता 0.2 ml का तो 500 ml मतलब 0.5 लिटर बरबर इंटो 0.2 मतलब यह कितना हो जाएगा 0.1 कितना हो जाएगा 0.1 मोल सो है ठीक है अब यह रियक्शन है किसके साथ 250 मतलब 1 by 4 लिटर 250 मतलब 1 by 4 लिटर इंटो 0.6 तो यह कितना हो जाएगा 40 0.15 यह 0.1 जाएगा किस्ट करें तो यह क्या हो जाएगा 2 लिटर बीटिंग लिटर बात यह मेरे लिए लिए लिमेंटिंग लिए और यह क्या हो जाएगा उसने क्या पूचा है अमोनिया की इतना प्र Druid so कि मुझे स्काम स्पर्द चलिए अगर होते नहीं यह आपको मॉल्स पता चलके 0.15 तो वॉल्यू कितना हो जागा किसे बचे को फिर भी हाड़ा तो ऐसा सब्सक्राइब निकालें इसका स्टाइच्वमेंट्री टू नीचे और इसी के मोल से क्या करना है क्योंकि लिमिटिंग डिसाइंड करता प्रोड़क्ट तो इस तरीके से में क्या कर सकता हूं सब्सक्राइब कर सकता हूं यहां तक आपका एक प्रोड़क्राइब करेंगे यहां तक आपको सारी चीज़ आपको क्लियर होगे कोई भी बच्च आपको किसी लेक्चर के दौरान कोई भी डाउट आता है प्लीज एनिटाइम बिफोर टैन ओक्लॉक रात में दस वह से पहले आप मुझे कभी भी कॉंटक तर सकते इसको लिए पोई शुक्त है आपको कोई भी बच्च आप इतना तो करेंगे क्योंकि आप एंटर्स निकानने के लिए अगर आप यहां पर आये हैं तो बिल्कुल मतलब मैं I am with you always आपको कोई भी बीट आउट आए तो you can ask at a time Thank you very much